उदर श्री नारायन हॉस्पिटल में जॉइंट रुप्लेस्मेंट रोबोट का शुभारम हुआ सिम अगेल ने इसका शुभारम किया इसकारकरम में कई गड़्मार ने अतिती भी मौझूद रहे दादी की मौझूदा वक्त में दिवेंद्र डगर रायपूर सिर्ट शुरिनारायन हॉस्पिटल शुभारम ही नहीं बलकि आसपास के दूस्ट्रे प्रदेशों में और्टोपेडिक्स चुके साके मरीजों के लिए सबसे पहली पसंद के रूप में स्थापित हो चुका है तो यहां पर विश्वस्तरी टेक्नीक्स उपलब कराने और अत्यादुर्ग पद्धती के से घुटनों के प्रत्यारूपन सर्जरी के उदिशों से मध्य भारत का सबसे पहला माक्स मेरियल के विए से रोबोट स्थापित किया गया है जैसे चुके साके एक शेत्र में एक नई यूग का आरेम होगा आज मैं रायना हर्पितल में आटोमेटिक जॉइन्ट रिफ्लेस्मेंट रोबोटिक सर्जरी की सुईदा सुरू हो रही है और यह हमारे लिए पूरे मध्य भारत के लिए सबसे बड़ी उपलब्दी के आज दिन्या रायना में काट्टर खेमका के मेहनस थे आज इसके सुवाब हुई है सुवारा हुआ है इसके लिए मैं पधाई देता हूं यह रोबोटिक जो सर्जरी होती है यह इसमें परफेक्शन बहुत ज़्यादा होता है हम लोग जो पहले कन्वेशनल मेथड करते थे उसमें मिलिमीटर में नाप होता था नाइन मिलिमीट है इसमें रोबोट का 9.2 कढ़ना है कि 9.3 कट करना है किस एरिया में कितना कट करना है यह प्रिशिजन सूप रोबोट में सौफ्टवियर के हिसाब से फीड़ है और इस ऑपरेशन करने से पहले मरीज में जो है उसका एक सिटी स्कैन किया जाता है पहले दिन जिसमें हीप क एंकल जॉइन का और नी का पुरा सिटी स्केन लेकर अलाइनमेंट देखा जाता है और वो पुरा सॉफ्ट्वेर ने फीट किया जाता है और अपरेशन करने से पहले 15-20 मिनट जो है रोबोट के साथ और उसके कंप्यूटर के साथ बैट के प्लानिंग करनी पड़ती है